मैंने अपनी क्लासेस Teachmint पे शिफ्ट करी, क्योंकि अपने सपने थोड़े बड़े हैं। मैं आठ साल से सोच रहा था कि अपने खुद के लेक्चर्स का एक पैकेज बनाऊँ और Teachmint के लाइव क्लास रिकॉर्डिंग फीचर्स की वजह से लगभग एक साल में हर टॉपिक का कोर्स बनके तैयार है। अब मेरे स्टूडेंट्स पुराने या मिस लेक्चर देख सकते हैं और जिन्हें चाहिए वो बस रिकॉर्डेड लेक्चर्स के पैकेज ले सकते हैं। गुप्ता ट्यूटोरियल्स ब्रांड बन रहा है। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
नमस्कार दोस्तों, अभिषेक नाम है हमारा। आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नई अपडेट के साथ। PGCIL की तरफ से कुछ रिक्वायरमेंट निकाली गई है बी बीटेक डिप्लोमा वालों के लिए। तो यहाँ पर मैं बताऊँगा एक एक चीज़ डिटेल में। आप डेट देख सकते हैं नोटिफिकेशन का ग्यारह आठ दो हज़ार इक्कीस से है। ये पीएसयू सेक्टर है, सभी को पता है PGCIL। यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई हैं आप देखेंगे तो सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल की, फील्ड इंजीनियर की है, फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, सिविल की। तो यहाँ पर कई सारी पोस्टें निकाली गई हैं, फील्ड सुपरवाइजर की भी है। तो यहाँ पर पोस्ट अड़तालीस है, सत्रह है, पचास है, सब कुछ बताऊंगा डिटेल में। बाईस है यहाँ पर, जनरल की नौ है, बाईस है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे एस सी की सात है, दो है, सात है, इस तरीके से निकाली गई है। एजुकेशन क्या है, उसके बाद क्या मतलब सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, सब कुछ मैं बताऊंगा। और यहाँ पर देखेंगे सिविल की जो है सुपरवाइजर की टोटल बाईस पोस्ट है, यूआर की ग्यारह, पाँच ओबीसी, तीन एस सी, एक एस टी, उसके बाद दो आपका ईडब्ल्यूएस की सीटें हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। यहाँ पर आपके पास जो एज होनी चाहिए वो उनतीस साल होनी चाहिए, इससे ज़्यादा होगी तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं यहाँ पर। यानी उन सत्ताईस आठ दो उन्नीस सौ बानवे के बाद और दो हज़ार तीन से पहले, ये इसके बीच में अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में आपके पास बी बी टेक की डिग्री होनी चाहिए कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जो भी ब्रांचेस हैं, discipline electrical, electronic, power instrumentation, यानी इन ब्रांचेस में आपके पास ये डिग्री होनी चाहिए। फील्ड एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप, आप लगा सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन बी बीटेक यहाँ पर इन्होंने मांगा हुआ है। इसमें अलग अलग पोस्ट है, सिविल की जो है, फील्ड इंजीनियर की, वही चीज़ इसमें भी है। इन्होंने कहा है कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस वगैरह है तो आप लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। One year qualification experience in design engineering, construction, testing, commissioning, यानी आपके पास इसमें क्या कहा है कि आपके पास मतलब एक्सपीरियंस मस्ट भी होना चाहिए। यहाँ पर भी सॉरी यहाँ पर भी उन्होंने कहा है कि एक्सपीरियंस आपके पास एक साल का होना चाहिए, मतलब एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद फील्ड सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल की है तो यहाँ पर भी तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए विद और विदाउट डिप्लोमा, यानी आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, आपके पास बीटेक है तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। यहाँ पर इन्होंने लिख दिया है।
विद और विदाउट डिप्लोमा नॉट अलाउ. तो इन्होंने कहा है कि डिप्लोमा नहीं अलाउ होगा। एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस यहाँ पर भी इन्होंने मांगा हुआ है, तो अगर आपके पास वर्किंग एक्सपीरियंस है तभी यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा जो है इन्होंने बताया हुआ है कि क्या किस चीज़ में मतलब क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस वगैरह ये मैंने बता दिया, यानी मस्ट भी एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना ही चाहिए। अगर एक साल का एक्सपीरियंस नहीं है तो इसमें किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की इन्होंने कहा है भैया कि selection will be involve interview only the eligible candidate short listed, यानी पहले शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। उसके बाद management reserve to write the minimum eligibility standard criteria और कंडक्ट स्क्रीनिंग टेस्ट। उसके बाद तब ये मतलब आपका क्या होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। और उसके बाद पहले ये क्या करेंगे, स्क्रीनिंग करेंगे किनको लेना है कितने परसेंट तक, उसके बाद फिर ये इंटर एग्जाम करवाएंगे, इंटरव्यू लेंगे। यहाँ देखेंगे टेक्निकल नॉलेज के पचास क्वेश्चन होंगे, एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन होंगे और एग्जाम आपका एक घंटे का होने वाला है। उसके बाद एक क्वेश्चन के लिए मतलब चार क्वेश्चन, मतलब एक एक क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर मिलेगा, चार ऑप्शन रहने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव मल्टीपल टाइप का जैसे पेपर होता है वैसा यहाँ पर होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने कहा है कोई निगेटिव मार्किंग नहीं दी जाएगी, यानी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो एक कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा। Okay, thank you.